सो गाइस बहुत सारे मेरे भाई लोग का ये कमेंट आ रहा है कि उनके Axis bank के सेविंग अकाउंट या फिर करंट अकाउंट में जो बैलेंस था, वह बैलेंस अब minus में शो करने लगा है। तो बेसिकली आपके अकाउंट के आगे यहाँ पर minus क्यों लगा है और इस minus को कैसे आप लोग हटाएँगे? और कुछ मेरे भाई लोग ये भी पूछ रहे हैं कि भाई जब अकाउंट के में minus लग जाए तो इस अकाउंट को कैसे क्लोज करें? तो आप लोग को डिटेल से बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप एक एक प्रोसेस। तो वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो बेसिकली अगर बात करते हैं कि आपके अकाउंट के आगे minus क्यों लगता है, देखिए बेसिकली Axis bank में कई तरीके के मल्टीपल टाइप के सेविंग अकाउंट है, ठीक है, और आप इनमें से किस तरह के अकाउंट को ओपन कराए हो, ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि देखिए कुछ ऐसे भी अकाउंट होते हैं जिसमें आप लोग को जीरो बैलेंस मेंटेन करना रहता है, ठीक है, जबकि कुछ अकाउंट में हमेशा आप लोग को दस हज़ार से कम अमाउंट नहीं रखना पड़ता है ऑन एवरेज, ठीक है। तो जब आप लोग जीरो बैलेंस वाला अकाउंट में अगर मान लीजिए कम पैसा रखते हो तो तो चलेगा, लेकिन अगर आप अगर किसी दूसरे सेविंग अकाउंट ओपन कराए हो, भाई सेविंग अकाउंट कितने कई तरीके हो, होते हैं सभी बैंकों का, तो अगर आप लोग इसमें बैलेंस मेंटेन नहीं करते हो तो आप लोग को बैंक जो है आरबीआई की गाइडलाइंस के अनुसार आप लोग को चार्जेस देना पड़ता है। बैंक आप लोग के ऊपर फाइन लगाता है कि आप बैलेंस मेंटेन नहीं कर रहे हो। तो देखिए जब आप लोग बैलेंस मेंटेन नहीं करते हो तो आप लोग को तीन सौ रुपये प्रति मंथ के हिसाब से आप लोग के ऊपर चार्ज लगता है, ठीक है। ये बता दें कि ये जीएसटी इंक्लूडेड रहता है, ठीक है, ये तीन सौ रुपये प्रति माह लगता है। तो इस तरीके से ये बारह मंथ में आप लोग का जो चार्जेस होता है ये होता है बारह यानी छत्तीस सौ रुपये होता है, ठीक है। ये आपका सालाना चार्ज हो गया जब आप लोग अपने अकाउंट में बैलेंस को मेंटेन नहीं करेंगे, ठीक। अब बेसिकली बात कर लेते हैं कि कुछ लोग के अकाउंट में आठ सौ पचासी रुपया शो कर रहा है, जबकि कुछ लोग के अकाउंट में जो है उन्नीस सौ शो कर रहा है। तो देखिए ये पैसा कम बेसी इसलिए शो कर रहा है क्योंकि देखिए जब आपके अकाउंट में minus लग जाता है तो minus लगने के बाद जब भी आप कोई पैसा अपने अकाउंट में क्रेडिट करोगे, ठीक है, जब भी आप कोई पैसा क्रेडिट करोगे, जैसे कि दो हज़ार अगर क्रेडिट करोगे, ठीक है, और अगर आपके अकाउंट में minus जैसे कि बारह सौ रुपया है, ठीक है, चार महीने का, तो आपके अकाउंट में जो बैलेंस शो करेगा वो शो करेगा आठ सौ रुपये, ठीक, आठ सौ रुपये शो करेगा। लेकिन यहीं अगर कहीं मान लीजिए कि आपने दो हज़ार रुपये अपने अकाउंट में जमा किया और minus में आपका अकाउंट पाँच हज़ार रुपया चल रहा है, तो आपके अकाउंट में यह बैलेंस minus तीन हज़ार शो करेगा, ठीक है, minus में तीन हज़ार, ठीक है। जब तक कि आप जो है इस तीन हज़ार को पेमेंट नहीं करोगे तब तक ये minus में आप लोग का शो करेगा ही करेगा। तो अब बेसिकली बात कर लेते हैं कि आप लोग इस minus को कैसे हटाएंगे। तो देखिए इस minus को हटाने का दो प्रोसीजर है, दो तरीका है जिसमें के जरिए आप लोग इस minus को हटा सकते हो, ठीक है। पहला तो तरीका ये है कि आप लोग जो है कि इस अकाउंट इस minus को हटाने के लिए आप लोग या तो पूरा पैसा जमा कर दो, ठीक है, आप लोग पूरा पैसा जमा कर दो, टोटल जमा कर दो, ठीक। ये पहला तरीका है। जितना भी आप लोग का minus शो करता है, जैसे तीन हज़ार अगर minus शो कर रहा है तो बैंक में जाकर तीन हज़ार जमा कर दो पूरा, आप लोग का ये काम कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन है कि आप लोग अपने बैंक मैनेजर से मिलिए, ठीक है, बैंक मैनेजर से। अब बैंक मैनेजर से मिलने के बाद आपका जो बैंक मैनेजर है उससे आप लोग कन्विंस करना है, उससे आप लोगों को बात करना है कि सर मेरे अकाउंट में इतना minus में है, मैं चालीस परसेंट पैसा दे पाऊँगा, ठीक है, चालीस परसेंट पैसा जो है दे पाऊँगा जितना minus में है, ठीक है। तो इस तरीके से परसेंट के ऊपर आप लोग बात करके आप लोग इस minus में जो बैलेंस पड़ा हुआ है इससे जीरो कर सकते हो, ठीक है। जैसे आप लोग बोल करके इसको जीरो कर सकते हो, ठीक। और बेसिकली बता दें कि ये जो भी चार्जेस लगता है, ठीक है, जो भी चार्जेस लगता है ये टोटल बैंक मैनेजर के हाथ में होता है, बैंक मैनेजर के हाथ में होता है, ठीक है। और ये अगर चाहे तो इसे जीरो कर दे, अदरवाइज ये चाहे तो इसे पूरा आपसे वसूल सकता है, ठीक है। ये पूरा का पूरा मैनेजर के हाथ में होता है। अब कुछ मेरे भाई लोग ये कह रहे हैं कि भाई अकाउंट को क्लोज कैसे करें, ठीक है, अकाउंट को क्लोज कैसे करें, ठीक। तो मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि देखिए, अगर आपके अकाउंट में minus लगा हुआ है, ठीक है, तो आप लोग लीगल तरीके से या फिर फॉर्म फिल करके बैंक में, ठीक है, आप लोग अपने अकाउंट को जो है क्लोज नहीं कर सकते हो जब तक कि आपका ये minus में जो पेंडिंग पड़ा हुआ है ये पूरा ख़त्म ना हो जाए। तो इस तरीके से अगर आप लोग को इसमें भी दो तरीका है, अगर आप लोग को अपने अकाउंट को क्लोज कराना है तो ये में आप लोग जो है जितना भी minus में बैलेंस है आपके अकाउंट में, ठीक है, उसे पूरा फुल कंप्लीट कर लो, ठीक ना, फाइनल कर दो। फाइनल करने के बाद अगर आप लोग जो है कि जब क्लोज करोगे अकाउंट को तब क्लोज हो जाएगा। सेकेंड ऑप्शन ये है कि आप लोग मान लीजिए अगर कहीं आपके अकाउंट में minus minus में लगा हुआ है, ठीक, तो आप काम करो कि एक साल तक, ये वन ईयर तक आप कोई हलचल ही ना रखो अपने अकाउंट में, किसी भी तरीके का लेन देन कुछ भी मत करो। तो एक ऐसा टाइम आएगा कि जो अकाउंट है अपने आप जो है टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है, ये टर्मिनेट हो जाएगा ये अकाउंट आपका, ठीक ना, एक तरह से बोलें तो क्लोज हो जाएगा ये अकाउंट, ठीक, और ये आपका अकाउंट हो गया क्लोज। लेकिन एक प्रॉब्लम ये है कि जब आप लोग अकाउंट इस तरीके से पूरा क्लोज कर कर दोगे इस तरीके से, तो आप Axis bank में दोबारा से अकाउंट नहीं ओपन कर पाओगे जब तक आप इस अकाउंट को पूरी तरीके से क्लोज नहीं करोगे। हालांकि ये क्लोज तो हो जाएगा लेकिन यह केवल टर्मिनेट होगा, ठीक है, ये क्लोज नहीं होगा पूरी तरीके से, ठीक। लेकिन अगर आप लोग अच्छे तरीके से पूरा क्लोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोग को पूरा पेमेंट करना ही पड़ेगा, या फिर मैनेजर से बात करके उस चार्जेस को कम बेसी करना पड़ेगा। तो I hope इस वीडियो से आप लोग को चीज़ें जानकारी हुई होंगी और क्लियर हुआ होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।